दोस्तों रियालिटी शो बिग बॉस ओटीटी सीजन टू की जबरदस सफलता के बाद अब फैंस इसके अगले सीजन का बेसबरे से इंतजार कर रहे हैं। इसी को लेकर एक गुड नियूज आ रही है कि ये इंतजार अब खत्म होने वाला है। बस एक महिना और फिर से होश् सल्मान खान नए जाने माने चेहरों के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। अब रिपोर्ट्स बता रही हैं कि ये शो 15 मई 2024 से शुरू होने वाला है। बिग बॉस ओटीटी 3 के बारे में और ज्यादा जानकारी अभी सामने नहीं आई है। लेकिन मेकर्स और जानी मानी पर खंडे और उनके पती विकी जैन विग बॉस 17 में आये थे। विकी को लेकर अफ़ाह उड़ रही थी कि वो विग बॉस OTT सीजन 3 का हिस्ता होंगे। हाला कि उन्होंने अफ़ाहों को सीरियस से खारिस कर दिया है और बताया है कि उनका ऐसा कोई प्लैन नहीं है। रिपोर् से की वज़ा सेट पर उनका बुरा बरताओ बताया जा रहा है। टीवी एक्टर अरहान बहल को भी मेकर्स ने अप्रोच किया है जिन्होंने मन की आवाज प्रतिग्या सीरियल में किष्णा सिंग बनकर घर-घर में पहचान बनाई थी। वहीं शो की टीरपी बढ़ाने के लिए इस बार भी यूट्यूबर्स को लाए जा रहा है मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूट्यूबर तुशार सिलावट रोहित जिंजुर के आयांशी शर्मा और संकेत पाद्या को भी अप्रोच किया गया है यह सभी इस बार शो का हिस्सा हो सकते हैं इससे पहले बिग बॉस ओटीटी के दूसरे सीजन में एलविश एदर और अभशेक मलहान ने शो को खूब टियारपी दिलाई थी एलविश ने शो के बीच में वाइल काल एंट्री ली थी लेकिन वो शो के विनर बन गए थे फिलाल आप कितने एक्साइटेड हैं सलमान खान को एक बा अपनी राय हमें कॉमेंट पे लिकर अब अच्छे बताएं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो में नई खबर के साथ तब तक के लिए बाबाय टेक केर